भारत के दो राज्य यूपी और बिहार इनका जिक्र हमेशा से साथ में होता रहा है क्योंकि इन दो राज्यों में ही भारत के 37 करोन से जादा लोग रहते हैं लेकिन आज इन दोनों राज्यों के बीच काफी बड़ा अंतर देखने को मिलता है क्योंकि एक तरफ तो यूपी डेवलप्मेंट की नई-णई मिसाले पेस कर रहा है वहीं बिहार आज भी पिछडे राज्यों में गिना जाता है अब सवाल यह है क्यों यूपी डेवलप्मेंट की रेस में आगे निकल रहा है जबकि बिहार काफी पिछे रह गया है चलिए इसको हम डेटेल में समझते है पिछड़ा राजियों की बात करें तो यूपी बिहार के अलावा 36 गड़ मद्यप्रदेश और उत्तराखंड जैसे राज्य भी शामिल है लेकिन इन राजियों ने वेटर डिसीजन और इंफ्रास्ट्रक्चर के वज़र से खुद को सुधारने की पूरी कोशिश की है जिस वज़र से यहां आप डेवलपमेंट देखी जाती है और यहां अब लोगों के रहन सहन में भी काफी सुधार हुआ है पर बिहार और यूपी इसमें सबसे आखरी पैदान पर रह गया है लेकिन इसमें भी अगर यूपी बिहार की एकोनॉमी पर नज़र डालें तो यूपी की बिहार से परफॉमेंस काफी अच्छी है फिलाहल यूपी इंडिया का सेकेंड लार्जिस्ट एकोनॉमी वाला राज्य बन गया है जिसका भारत के जीडिपी में 9.2% का सेयर रहता है इस साल प्रेजेंट किये गए यूपी के बजट के एकोडिंग यूपी की जीडिपी 24.9 लाग करोण को पार कर गई है जो की 2016-17 में सिर्फ 13 लाग करोण थी इस ग्रोध को देखते हुए एक्सपोर्ट का ये भी मानना है कि आने वाले कुछ शालों में यूपी महराश्टर को पीछे छोड़ देगा वहीं हम बिहार की एकोनॉमी की ग्रोध रेट को देखें तो इसमें भी सब को काफी हैरान किया है पिछले 15 से 17 सालों के दौरान बिहार की जीडिपी बिहार की बजट की साइज करीब 10 कुना हो गया है और आज ये देख के पांच में फास्टेस्ट ग्रोइंग स्टेट में गिना जाता है जिसकी जीडिपी 8.98 लाग करोण है अब भले ही इसमें पिछले सालों के मुकाबले काफी ग्रोथ आई हो लेकिन अभी बिहार और यूपी की जीडिपी में बहुत बड़ा अंतर है लेकिन दो स्टेट की ग्रोथ मापने के लिए जीडिपी एक पैरामीटर नहीं हो शकता क्योंकि दोनों स्टेट के पॉपुलेशन में भी बहुत बड़ा अंतर है यूपी की पॉपुलेशन जहाँ 24 करोण है वहीं बिहार की पॉपुलेशन 13 करोण है और ऐसे में अगर पूरी स्टेट की जीडिपी को साइड में रखकर अगर हम पर कैपिटा इंकम देखें तो हमें ज्यादा समझाएगा 2023 में यूपी की पर कैपिटा इंकम 83,565 रुपे थी वहीं सेमियर बिहार की पर कैपिटा इंकम 54,110 रुपे थी यानि इस मामले में भी यूपी बिहार से काफी आगे चल रहा है इसी के साथ आप इसके गरीबी पर नजर डालेंगे तो बिहार में तीन में से एक आदमी गरीबी रेखा से नीचे का जीवन जी रहा है वहीं यूपी में पांच में से एक आदमी गरीवी रेखा से नीचे क जीवन जी रहा है यूपी में जहां 26.35% पॉपॉलेशन गरीब है वहीं बिहार में 36.95% पॉपॉलेशन गरीब है मतलब यहां दोनों स्टेट के बीच लगबग 10% का फास्टला है इसके अलावा किसी भी राजे का एकोनोमी उसके सहर से ज्यादा डिपेंड करता है ऐसे में अगर दोनों राजियों के सहरी डेवलेप्मेंट की बात करें तो 2011 के जनगर्णा में बिहार की सहरी जनशंख्या 11.8 मिलियन थी वहीं यूपी की 2011 में ही 22.28% थी और डिफ्रेंस भी दो गुना है अगर इन सब चीजों की बात करी रहे हैं तो सिक्षा को कैसे भोल शकते हैं लेकिन बिहार इसमें भी यूपी से 6% तक पीछे चल रहा है क्योंकि जहां यूपी का लेटरेसी रेट 67.7% है वहीं बिहार का लेटरेसी रेट 61.8% है और अगर हम दो श्टेट की पब्लिक इमेज को भी देखें तो जहां बिहार आए दिन हो रहे दंगों के चर्चों में है वहीं यूपी नए नए डेवलपमेंट की अख़बारों की हेडलाइन बनते दिखाई दे रहा है हाला की ऐसा नहीं है कि बिहार के मुकाबले यूपी बहुत आगे है लेकिन कुछ मामलों में यूपी आगे है अब हम ये सवाल पे आते हैं कि ऐसा क्या है कि बिहार पिछड़ता हुआ जा रहा है और यूपी ग्रो कर रहा है तो कुछ expert का मानना ये है कि आज जो हो रहा है उसकी जिम्मेदार वहां की मौजूदा government है जहां बिहार की कुर्सी पर 18 साल से CM नितीज सीविराज मान है वहीं UP में मुख्यमंत्री बदलते हैं कभी मायावती, कभी अखलेज स्यादो और कभी योगी आदित्यनात इसका फायदा ये होता है UP को कि हर government competition में कुछ ना कुछ काम जरूर करती है हर सरकार ने कुछ ना कुछ काम किया है बात ये है कि ऐसा नहीं है कि विहार में भी growth नहीं हुआ है एक सरकार होने के वज़र से विहार में भी growth हुआ है लेकिन बहुत ही धीमी गती से जो कि आज भी UP से काफी पीछे चल रहा है UP बिहार के कैमपरिजन में बिहार का मीटर थोड़ा स्लो नजर आज भी आता है आपका क्या मानना है कॉमेंट सेक्षन में लिखके जरूर बताईएगा मेरा नाम है संजीव मिश्रा मिलते है नेक्स्ट वीडियो में